नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं news1today. आइए बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। Mohammad Yunus Pakistan पर मेहरबान, Bangladesh की हरकत से भारत को हो सकता है नुकसान। मुख्य सलाहकार मोहम्मद यूनुस की अगुवाई में Bangladesh की अंतरिम सरकार पाकिस्तान पर मेहरबान नजर आ रही है। पहले सितंबर में पाकिस्तानी माल को जांच से राहत और अब पाकिस्तान के जहाज के चटगांव पर पहुंचना चर्चा का मुद्दा बन गया है। कहा जा रहा है कि समुद्र में बढ़ रही इस यारी का काफी असर भारत पर भी हो सकता है। हालांकि अब ढाका का कहना है कि वह भारत के साथ अच्छे संबंध चाहता है। Bangladesh पहुंचा पाकिस्तान का जहाज। दरअसल पाकिस्तान के कराची से चला जहाज Bangladesh के चटगांव पहुंचा था। जहाज ने बंदरगाह से निकलने से पहले 11 नवंबर को माल उतारा था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार चटगांव बंदरगाह के अधिकारियों ने कहा था कि जहाज पाकिस्तान और संयुक्त अरब अमीरात से माल लेकर पहुंचा था, जिसमें Bangladesh के कपड़ा उद्योग के लिए कच्चा माल और खाने की चीजें थीं। ढाका में पाकिस्तान के राजदूत सैयद अहमद मारूफ ने इस समुद्री रास्ते को दोनों देशों के बीच अहम कदम करार दिया। उन्होंने कहा, यह नया रूट सप्लाई चेन को और सुचारू बनाएगा, ट्रांजिट में लगने वाले समय को कम करेगा और दोनों देशों के लिए व्यापार के लिए नए अवसर खोजेगा। क्यों है चर्चा का विषय? खास बात है कि 1971 में Bangladesh के आजाद होने के बाद यह पहला मौका है जब पाकिस्तान के साथ उसके सीधे समुद्री तार जुड़े हों। पाकिस्तान के लिए भी यह अहम घटनाक्रम है। इतना ही नहीं, अक्टूबर में यूनुस सरकार ने पाकिस्तान से आने वाले माल की जरूरी जांच पर भी रोक लगा दी थी। इससे पहले पाकिस्तान से आयात पर लगी पाबंदियों में भी उन्होंने ढील दी थी। भारत की क्यों बड़ी चिंता? इंडिया टुडे से बातचीत में पूर्व भारतीय सैन्य अधिकारी ने बताया, बीते साल भारत ने मोंगला पोर्ट के टर्मिनल पर काम करने के अधिकार हासिल कर चीन पर रणनीतिक जीत दर्ज की थी, लेकिन अब पाकिस्तान को चटगांव पोर्ट तक पहुंच मिल गई है। दोनों बंदरगाहों के लिए अब समुद्री रास्ते अब पाकिस्तान के जहाजों के अनुमति देंगे। उन्होंने आगे कहा, इस घटनाक्रम का क्षेत्र का जियोपॉलिटिक्स पर खासा असर पड़ेगा, क्योंकि म्यांमार भी चटगांव के पास है। भारत लंबे समय से चटगांव पोर्ट पर होने वाली गतिविधियों पर नजर रखता है। दरअसल साल 2004 में चीनी हथियारों के करीब 1500 बॉक्स पकड़े गए थे। अनुमान लगाया गया था कि इनकी कीमत 4.5 से लेकर 7 मिलियन अमेरिकी डॉलर तक हो सकती है। कथित तौर पर इसका मास्टरमाइंड पाकिस्तान की आईएसआई था। कहा जा रहा था कि हथियारों की खेप को भारत में प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन यूएलएफए तक पहुंचाया जाना था। कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद और ढाका के बढ़ते कारोबारी रिश्ते भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए चिंता का विषय बन सकते हैं। इसके अलावा एक और चिंता पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई की गतिविधियां भी हो सकती हैं, जिनके चलते क्षेत्र में अस्थिरता होने का खतरा है। हिंदू अल्पसंख्यक, खास बात है कि ये घटनाक्रम ऐसे समय पर हो रहा है जब Bangladesh में अंतरिम सरकार आने के बाद से हिंदू समुदाय को निशाना बनाए जाने की खबरें आ रही हैं। शेख हसीना सरकार के गिरने के बाद से ही हिंदू समुदाय पर हमले की खबरें आती रही हैं। अब तक लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक लिए नमस्कार और देखते रहिए news1today।